कि रवि किसके साथ है, पता नहीं, हो सकता है गर्लफ्रेंड के साथ है कि पत्नी के साथ है कि दोस्त के साथ है, किसके साथ। मान लीजिए रवि घरवा में है कि बहरवा में है कि फील्डवा पे है कि रोडवा पे है। हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो स्वागत है आपका GEC CLASSES चैनल पर।
कहीं न कहीं होगा।
मैं हूं कुंदन गोस्वामी। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, मैं आप लोगों को बेसिक से English grammar पढ़ा रहा हूं और आज ये दूसरा पार्ट है, मतलब ये दूसरा डे है Basic English Grammar का, और हम लोग बिल्कुल ही शुरू से पढ़ रहे हैं। और मैं आपको बता दूं मेरे डियर स्टूडेंट, मैं Spoken English का कोर्स भी बहुत जल्द लॉन्च करने वाला हूं यूट्यूब पर, इसलिए आप लोग इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि अधिक से अधिक लोगों को फायदा मिल सके। तो चलिए हम लोग बिना किसी देर के स्टार्ट करते हैं। तो पिछला वीडियो में आपने पढ़ा था, याद करिए थोड़ा सा, कि वर्ड क्या होता है, वर्ड के बारे में। तो मैंने वहां पर आपको क्या बताया था, याद करिए कि वर्ड जो है लेटर के मेल को हम लोग वर्ड कहते हैं। मतलब अक्षर जब एक साथ मिल जाता है, दो तीन चार लेटर मिल जाता है तो एक वर्ड बन जाता है, और वैसा लेटर का मेल जिसका कुछ अर्थ हो। तो ऐसा चीज हमने पढ़ लिया था पिछले क्लास में, ठीक है। अब देखिए मैंने आपको आगे कहा था, देखिए जैसे यहाँ पर एक एग्जाम्पल के लिए आप समझिएगा, जैसे लेटर में हमने एल लिखा हुआ है, तो एल ही एक लेटर नहीं है, ए से लेकर के जेड तक लेटर है, ठीक है, आपको पता है। तो यहाँ पर मान लीजिए हमने फॉर एग्जाम्पल के लिए हमने क्या लिखा है, एल, एल एक लेटर है। यहाँ पर आप ए भी लिख सकते थे, बी भी लिख सकते थे, सी भी लिख सकते थे, जेड भी लिख सकते थे, नो प्रॉब्लम मेरे डियर, कुछ भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। मैंने एल लिखा, ठीक है, एल एक लेटर हुआ, ठीक है। उसी तरह से एक वर्ड मैंने एल से बना दिया, लव, जैसे चार गो लेटर मिल करके एक वर्ड बन गया, तो एक वर्ड हो गया। तो वर्ड किसको कहते हैं, लेटर के मेल को वर्ड कहते हैं, क्या, जिसका कुछ अर्थ हो। जैसे लव का मतलब आप लोग को पता है प्यार होता है, तो एक वर्ड हुआ, ठीक है, ये क्या हुआ, लेटर। अब एक सेंटेंस हमने उसी से बना दिया, क्या बना दिया, you love me, तुम मुझे प्यार करते हो, ठीक है। तो ये क्या हो गया, एक सेंटेंस हो गया। सेंटेंस में क्या हो गया, तीन गो वर्ड आया, तो यहाँ पर आप कह सकते हैं वर्ड का मेल, वैसा वर्ड का मेल जिसका कुछ अर्थ हो उसको हम क्या कहेंगे, सेंटेंस कहेंगे। तो सेंटेंस को भी हम लोग डिटेल से आगे पढ़ेंगे, यहाँ बस थोड़ा सा आपको समझने वाली बात है कि लेटर वर्ड सेंटेंस, लेटर का मतलब अक्षर हो गया, आप जान रहे अल्फाबेट टोटल 26 है, ए से लेकर के जेड तक। उसी लेटर के मेल को हम लोग वर्ड कहते हैं जिसका कुछ अर्थ निकले, और जब वर्ड का मेल होगा तब उसको हम क्या कहेंगे, सेंटेंस कहेंगे। सेंटेंस का मतलब मेरे दोस्त क्या होता है, इसका मतलब होता है वाक्य, एक ये वाक्य बन गया, ठीक है। और लेटर वर्ड का मतलब होता है शब्द, जिसको आप शब्द कहते हैं, और लेटर का मतलब क्या होता है, अक्षर, ठीक है। तो इस तरह से आपने ये चीज समझ लिया, लेटर, वर्ड और सेंटेंस, ये तीनों आपका क्लियर है। चलिए हम लोग फटाफट के आगे चलते हैं ग्रामर में, और हमारा अगला जो मेन टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि आप लोग को पता होना चाहिए, वो है parts of speech. Parts of speech का हिंदी कम ही लोगों को पता होगा। Parts of speech को हिंदी में कहते हैं हम लोग शब्द भेद। क्या कहते हैं? शब्द भेद। मतलब जितना भी शब्द पढ़ेंगे वो इसी के अंतर्गत आ जाएगा, English भाषा का जितना भी शब्द। अब मेरे डियर पार्ट्स of speech होता क्या है हम लोग देखिए समझते हैं थोड़ा सा पार्ट्स of speech को, एकदम टेंशन लेने की जरूरत नहीं, पूरा फ्री हो जाइए पूरा माइंड, ठीक है। आपको पता है अंग्रेजी एक भाषा है। अंग्रेजी क्या है मेरे डियर? एक भाषा है। तो अंग्रेजी भाषा में कितना वर्ड होगा बताइए, आप बता सकते हैं? नहीं बता सकते, आपको भी नहीं पता, मुझे भी नहीं पता एग्जैक्ट कितना है। मैं English पढ़ाता हूं, मुझे भी नहीं पता, आपको कैसे पता होगा। मान लीजिए जितना भी हो, काउंटिंग नहीं किया हुआ है, लाख हो, दस लाख हो, बीस लाख हो, या फिर पचास लाख हो, या करोड़ हो, दस करोड़ हो, नो प्रॉब्लम। जितना भी अंग्रेजी भाषा में वर्ड है, याद रखिएगा, कभी नहीं भूलिएगा आज के बाद, ठीक है ना, याद रखिए, कभी आज के बाद आप नहीं भूलिएगा। अंग्रेजी भाषा में जितना भी वर्ड है, चाहे जितना भी हो, ten lakh, ten million, no problem, उसको उसके कार्य के अनुसार, मतलब उसके कार्य के अनुसार, मतलब मान लीजिए इसका ये कार्य है तो इसको इधर, उसको इधर, मतलब जब मान लीजिए किसी चीज़ को आप बांटते हैं तो उनके कार्य के अनुसार ही बांटते हैं। जैसे मान लीजिए अब किसी म, फिल्म में ही रोल दिया जाता है तो उसको कार्य के अनुसार ये तुम ये काम करने के लिए सक्षम हो, तुम ये काम करने के लिए सक्षम हो। उसी तरह से अंग्रेजी भाषा में जितना भी शब्द है, जितना भी वर्ड है, उसके कार्य के अनुसार उसको आठ भागों में बांटा गया और उसी भाग को हम पार्ट्स of speech कहते हैं। कभी नहीं भूलिएगा, ध्यान दीजिएगा मेरे दोस्त, अंग्रेजी भाषा के सभी शब्दों को उसके कार्य के अनुसार आठ भागों में बांटा गया और उसी प्रत्येक भाग को हम पार्ट्स of speech कहते हैं। रटने की जरूरत नहीं है, मैं आपको पढ़ा रहा हूं ना, मैं आपको पढ़ा रहा हूं, रटने की जरूरत नहीं है और मैं रटने नहीं दूंगा। ग्रामर में आपको अगर पूरा नहीं सिखा दिया तो मेरा नाम भी नहीं, तो आप ध्यान दीजिएगा। चलिए फटाफट हम लोग डिफिनेशन जो लिखे हैं उस चीज़ को भी देख लेते हैं, ठीक है। तो कहते हैं यहाँ पर what is parts of speech हमने लिखा है, तो आप हिंदी में लिख सकते हैं पार्ट्स of speech क्या है। देखिए हमने डिफिनेशन जो अभी मैंने बताया वही लिखा है same, all the words of English language. धीरे धीरे आप डिफिनेशन लिखना भी सीख जाएंगे, मैं आपको वर्ड्स वगैरह सिखाऊंगा तो आपको ऑटोमेटिक आ जाएगा। All the words of English language मतलब अंग्रेजी भाषा के सभी शब्द, इसका हिंदी ये हुआ, ऑफ का मतलब का के की उल्टा पढ़ेंगे तो ठीक है, अंग्रेजी भाषा के सभी शब्दों को आर डिवाइडेड, डिवाइडेड का मतलब मेरे डियर बांटा गया है, इनटू एट ग्रुप्स, कितने भागों में? आठ भागों में। अंग्रेजी भाषा के सभी शब्दों को बांटा गया है कितने ग्रुप्स में? आठ ग्रुप्स में। According to their function, function का मतलब क्या होता है सर जी? कार्य, मतलब उनके कार्य। अकॉर्डिंग टू का मतलब के अनुसार, उनके कार्य के अनुसार, मतलब अंग्रेजी भाषा के सभी शब्दों को बांटा गया है किसमें? इनटू एट ग्रुप्स, एट समूह में, आठ भागों में, आठ ग्रुप में। अकॉर्डिंग टू their function, उनके कार्य के अनुसार, they are called parts of speech, वही हमारा पार्ट्स of speech कहलाता है, उसी को हम लोग पार्ट्स of speech कहते हैं। बस जो मैंने आपको पढ़ाया वही मैंने यहाँ लिखा है, कुछ अलग नहीं लिखा है, कुछ डिफरेंस नहीं लिखा, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, मैं हूं आपके साथ। अंग्रेजी भाषा के सभी शब्दों को उसके कार्य के अनुसार आठ भागों में बांटा गया है और उसी प्रत्येक भाग को हम लोग पार्ट्स of speech कहते हैं। मेरे डियर, घबराने की जरूरत नहीं है। अब देखिए थोड़ा सा मैंने आपकी सुविधा के लिए हिंदी भी लिख दिया। अंग्रेजी भाषा के सभी शब्दों को उनके कार्य के अनुसार आठ भागों में बांटा गया है, जिन्हें पार्ट्स ऑफ स्पीच कहते हैं, ठीक है। जिन्हें हम पार्ट्स ऑफ स्पीच कहते हैं उसे पार्ट्स ऑफ स्पीच कहते हैं, उसे पार्ट्स ऑफ स्पीच कहा जाता है। जो आपको जिस तरह से अच्छा लगे लिख दीजिए मेरे डियर, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपने पार्ट्स ऑफ स्पीच को समझ लिया है। अब यहाँ पर देखिए हमने क्या कहा कि अंग्रेजी भाषा के सभी शब्दों को आठ भागों में बांटा गया है और उसके कार्य के आधार पर, और उसी को हम क्या कहते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच। तो वो भाग कौन कौन सा है उसको भी तो हम लोग जान ले, ठीक है। तो देखिए अंग्रेजी भाषा का जितना भी वर्ड है, कोई भी वर्ड आप दुनिया का ले लीजिए, इसी आठों के अंतर्गत आएगा। कहिएगा कौन सा आठों सर जी, तो चलिए देखते हैं कौन कौन सा है। तो सबसे पहला तो आपका है नाउन, ठीक है, नाउन है, फिर प्रोनाउन है, Adjective है, वर्ब है, Adverb है, प्रीपोजिशन है, Conjunction है और इंटरजेक्शन। यही पार्ट्स ऑफ स्पीच के भाग है, टोटल आठ भाग। और इसके अंदर दुनिया का सारा English का वर्ड इसी आठों के अंतर्गत आता है। जैसे आप, आपका नाम भी इसी आठ में किसी एक के अंतर्गत है, इंडिया भी इसी के अंतर्गत है, प्ले भी, जितना भी इवेंट, जितना भी वर्ड है वो इससे बाहर नहीं है मेरे डियर। मैं जब आपको पढ़ाऊंगा तो पूरा डिटेल से पढ़ाऊंगा एक एक चैप्टर को। जैसे एक नाउन एक चैप्टर बन गया, प्रोनाउन एक चैप्टर बन गया, Adjective एक चैप्टर बन गया, वर्ब एक एक चैप्टर बन गया, Adverb एक चैप्टर बन गया, प्रीपोजिशन एक चैप्टर बन गया, Conjunction, इंटरजेक्शन, ये सारे चैप्टर बन गए और सारे चैप्टर्स को हम लोग डिटेल से पढ़ने वाले हैं आगे, ठीक है। बस यहाँ पर समझने वाली बात है, देखिए अब मैं आपको थोड़ा सा मैं आपको बता दूं मेरे डियर स्टूडेंट्स कि हम तो इसको पढ़ेंगे ही पूरा, लेकिन आप कहिएगा सर किस तरह से पढ़ेंगे, पढ़ेंगे तो पूरा डिटेल से हर एक चैप्टर को, लेकिन आप यहाँ पर देखिए कॉमन लाइफ में इसका यूज, कहिएगा सर कैसे यूज देखेंगे, तो थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह से पार्ट्स ऑफ स्पीच को समझने की जरूरत है। जैसे मान लीजिए मैं कोई एग्जाम्पल लेकर के मैं आपको पूरा क्लियर कर देता हूँ कि पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होता है, थोड़ा सा समझने वाली बात है यहाँ पर, ठीक है। देखिए दुनिया का कोई भी चीज, ये आठों भाग को थोड़ा सा बस आप समझ लीजिए, उसके बाद हम लोग एक एक वन बाय वन पढ़ेंगे पार्ट्स ऑफ स्पीच का। मतलब नहीं कहता है वन शॉट, एकदम थोड़ा सा ऊपर ऊपर ही, ऊपर ऊपर अगर आपके दिमाग में घुसा देंगे तो फिर आपको पढ़ने में भी मजा आएगा, उसके अंदर क्या पढ़ना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले मान लीजिए दुनिया का कोई भी चीज, हर वो वस्तु, हर वो व्यक्ति, हर वो चीज नाउन है। आप भी नाउन है, कोई व्यक्ति। चलिए हम किसी नाउन को डिटेल से पढ़ेंगे, नाउन में भी बहुत सारा भाग है। चलिए हम किसी नाउन का एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए मैंने कोई आदमी का ही नाम ले लिया, मान लीजिए मैंने कहा रवि, तो रवि एक नाउन हुआ, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। कुछ भी ले सकते हैं आप, कोई आप शहर का नाम ले लीजिए पटना, बहुत सारा, कोई एनिमल का एनिमल ले सकते हैं, कुछ ले सकते हैं। चलिए हम ले लिए एक रवि नाम का कोई लड़का है, ठीक है। तो हमने ये नाउन है। अब देखिए, अब रवि जो लड़का है रवि के बारे में अगर हमको बताना है, रवि क्या है कि उनका उन बहुत काम किया है बेचारा, ठीक है। रवि जो है, रवि ने कल जो है झाड़ू लगाया, रवि ने <laughs> घर साफ किया, रवि ने, रवि अपनी माँ से मिलने गया, ठीक है ना, मतलब बहुत काम किया। अब हम बार बार अगर हमको पूछेगा रवि ने कल कौन कौन काम किया, तो हम बोलेंगे रवि ने कल झाड़ू लगाया, रवि ने कल पोछा लगाया, रवि ने कल खाना बनाया, रवि कल कॉलेज गया, रवि कल अपनी माँ से मिल, अरे बाप रे, रवि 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 रवि। तो उसी को काम करने के लिए हम यहाँ पर एक अगला जो हमारा चैप्टर है प्रोनाउन, इसके बदले हम यूज कर सकते हैं ही, ठीक है, ध्यान रखिएगा मेरे दोस्त। तो रवि आ गया, ये हमारा नाउन हो गया, और नाउन के बदले देखिए जो वर्ड यूज किए हमने यहाँ पर, हमने क्या किया, हमने यहाँ पर यूज किया ही, तो ही हमारा क्या हो गया मेरे डियर, ये हो गया प्रोनाउन। मतलब देखिए नाउन किसी भी नाम को कह सकते हैं, उसके बदले में जो आया उसको हम क्या बोल दिए, प्रोनाउन। समझिएगा, बहुत ही आसानी से आपको दिक्कत कभी नहीं होगा, ठीक है। अब हम आगे समझते हैं थोड़ा सा, ठीक है। अब देखिए यहां पर अगला जो प्रोनाउन, अब अगला आ रहा है हमारा Adjective, ठीक है। अब देखिए रवि नाम का जो लड़का है उसमें कुछ न कुछ गुण होगा। अब कहिएगा कौन सा गुण होगा, हो सकता है अच्छाई हो या बुराई हो, कुछ तो होगा रवि में, ठीक है। तो रवि मान लीजिए हम कह दिए रवि इंटेलिजेंट है, ठीक है। तो चलिए यहां पर हमने लिख दिया इंटेलिजेंट, ठीक है, इंटेलिजेंट, ठीक है। रवि क्या है, तेज है, समझिएगा बात को। तो रवि का एक गुण हुआ कि रवि क्या है, तेज है। हम कहेंगे रवि जो है यहाँ सेड है, तो वो भी हुआ। हम कहेंगे रवि यहाँ पुअर है, गरीब है। हम कहेंगे रवि जो है बैड है, बुरा है, वो भी उनका गुण ही हुआ। हम कहेंगे रवि हैंडसम है। तो रवि का कोई ना कोई एक गुण लिख दिए, तो उसमें उसके अंदर जो गुण हुआ वही Adjective है, ठीक है, याद रखिएगा। तो हमने देखिए क्या, हम यहाँ पर Adjective को देख लिए। अब देखिए अगला जो हमारा बात आ रहा है वो आ रहा है यहाँ पर देखिए वर्ब। अब कहिएगा ये सर वर्ब क्या हुआ, तो देखिए रवि जो है ना, रवि एक जो लड़का है कोई ना कोई काम जरूर करता होगा, ठीक है। तो मान लीजिए वो क्या करता है, कुछ ना कुछ तो करता होगा। मान लीजिए वो रन करता है, दौड़ता है, ठीक है। तो रन हमारा क्या हुआ, कोई ना कोई रवि काम कर रहा है, तो ये हो गया हमारा वर्ब। समझ रहे हैं बात को, एक एक चीज को मैं आपको समझा रहा हूं, पूरा डिटेल से मैं पढ़ाऊंगा अभी फिर, ठीक है। तो ये देखिए ये हमारा क्या हो गया, आ, ये प्रोनाउन, ये हो गया हमारा Adjective. रवि में जो विशेषता था, जो गुण था, और रवि क्या करता है, ये काम जो कर रहा है रवि, ठीक है, ये वर्क कर रहा है रवि, ठीक है। तो ये हो गया हमारा वर्ब, ठीक है। देखिए हम एक ही चीज से चारों वर्ड बना, मतलब चारों लिख दिया, अब और चार बचाओ Adverb. अब देखिए अब आपको बता दें कि रवि दौड़ता जरूर है, लेकिन रवि स्लोली दौड़ता है। अब कहिएगा ये क्या हुआ, स्लोली का मतलब हुआ धीरे धीरे। तो रवि किस तरह से दौड़ता है या कितना इंटेलिजेंट है रवि, ये जो बताएगा वो बताएगा हमारा Adverb. मतलब कितना इंटेलिजेंट है रवि, किस तरह से वो दौड़ रहा है, तो वो बताएगा, मतलब ये जो है Adverb बताएगा, ठीक है, याद रखिएगा थोड़ा सा।
अब रवि ठीक है, रवि कितना इंटेलिजेंट है मान लीजिए, या कैसे दौड़ता है, चलिए स्लोली दौड़ता है, धीरे धीरे दौड़ता है, या कह सकते हैं वेरी इंटेलिजेंट, अगर इंटेलिजेंट लेते हैं तो ठीक है, इंटेलिजेंट के साथ लगाना है, तो किस तरह से वो तेज, कितना तेज है या फिर किस तरह से वो दौड़ता है, ये दोनों का विशेषता बता देगा ये एडवर्ब, ठीक है। तो इसको हम डिटेल से पढ़ेंगे। अब कहिएगा प्रीपोजिशन में क्या होता है सर जी, तो अब देखिए रवि कहाँ पर है, मान लीजिए रवि घरवा में है कि बहरवा में है कि फील्डवा पे है कि रोडवा पे है, कहीं ना कहीं होगा, जरूर होगा, ठीक है। तो मान लीजिए कहीं ना कहीं हो सकता है वह घर में हो, तो हम लिख देते हैं यहाँ पर एट होम। तो होम तो यहाँ नाउन हुआ, लेकिन घर पर जो है ये एट जो स्थान बता दिया कि घर पर ही है, ठीक है। तो या हम कहेंगे चेयर पर, तो हम लिख देंगे ऑन the chair. तो चेयर पर कहाँ पर है रवि, यह स्थान जो बता रहा है ये है प्रीपोजिशन, ठीक है। मतलब प्रीपोजिशन क्या किया, रवि कहाँ पर है ये हमको बता दिया। देखिए रवि के बारे में हम लोग कितना चीज बता रहे हैं, और ये सब कमाल किसका है, पार्ट्स ऑफ स्पीच का है, सारा चीज पार्ट्स ऑफ स्पीच का कमाल है। अब देखिए अगला हम बता रहे हैं आपको कि रवि किसके साथ है, पता नहीं, हो सकता है गर्लफ्रेंड के साथ है कि पत्नी के साथ है कि दोस्त के साथ है, किसके साथ है। तो चलिए मान लीजिए रवि दोस्त के साथ है, हम कहेंगे Ravi, Ravi and his friend और उनका दोस्त। तो ये दोनों को जो बताया, दोनों को जो जोड़ने का काम किया, ये ये है Conjunction. ये क्या है, Conjunction, ठीक है। मतलब ये क्या किया, रवि कहां पर है ये तो बताया ही, लेकिन उस उसके साथ में कौन है ये भी बता दिया, उनके साथ में उनका दोस्त है। हो हे प्रभु, सारा चीज बता रहा है ये पार्ट्स ऑफ स्पीच, ठीक है। उसके बाद देखिए ये तो बता दिया कि रवि किसके साथ है। अब रवि जो है, देखिए रवि क्या है कि रवि इतना सारा, इतना एक लड़का है, अब उनको कुछ ना कुछ दुख तकलीफ हो रहा होगा, कुछ ना कुछ, मान लीजिए वो दुख है, दुखी है या फिर खुश है, ऐसा तो होगा ही कुछ। मान लीजिए वो दुख है या फिर मान लीजिए कोई एकाएक उसके साथ घटना हो जाता है, तो रवि कुछ बोलेगा, बोलेगा ओह ये क्या हो गया मेरे साथ, नहीं। या मान लीजिए उसका दोस्त ने कुछ कर दिया तो दुखी हो गया, या कुछ उसके साथ हो गया, या मान लीजिए कोई खुशी वाला बात हो गया तो वह क्या कर सकते हैं, कहेंगे हुर्रे। या मान लीजिए मैच कोई जीत लिया, मतलब कोई अपना भाव व्यक्त करेगा खुश में या फिर दुखी में, आश्चर्य को व्यक्त करेगा रवि, ठीक है। रवि के साथ अगर कुछ ऐसा हुआ है तो ठीक है, तो वो है हमारा सॉरी इंटरजेक्शन। वो क्या है हमारा इंटरजेक्शन, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, हम लोग जो ये अब पढ़ेंगे बहुत ज्यादा यूज है इसका लाइफ में। कोई अगर कह रहा है कि इसका यूज नहीं है तो बहुत ही गलत बोलता है, ठीक है। और इसको हम लोग ग्रामर में पूरा डिटेल से पढ़ने वाले हैं और ये हर एक एग्जाम में आता है। आपको बता दें noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction और इंटरजेक्शन को हम लोग पूरा डिटेल से पढ़ने वाले हैं। अगले वीडियो में मैं आपसे मिलूंगा और लेकर के आ रहा हूँ नाउन चैप्टर, और मैं आपको पूरा डिटेल से पढ़ाने वाला हूँ नाउन चैप्टर। और यह वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा, और अगर अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। चलिए, जय हिंद, जय भारत।